हेलो फ्रेंड्स, आसियान यानी कि दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का संघ है यह। तो इसी के बारे में पूरी जानकारी को देखेंगे कि इसका स्थापना कब हुआ था, इसका मुख्यालय कहाँ है, साथ ही साथ भारत और आसियान के बीच में जो संबंध है, रिलेशन है, वो कैसा है, किस प्रकार का है, क्योंकि एग्जाम में इसी रिलेटेड क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि यहाँ से लगातार क्वेश्चन कहीं ना कहीं एग्जामों में पूछे ही जाते हैं। तो आप लोग वीडियो को कंप्लीट जरूर जरूर देखिए। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में और जानते हैं कि एशियन यानी कि A S E A N, तो यह क्या है और इसका जो है full form, तो full form भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसको भी हम लोग इसी वीडियो में देखेंगे।
ASEAN A S E A N तो यह दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संघ है जो आर्थिक, राजनीतिक, सुरक्षा और सामाजिक कल्चर के विकास के लिए है। तो दोस्तों यह दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का एक संघ है जो इकोनॉमिक तौर से, पॉलिटिकल, सिक्योरिटी और सामाजिक कल्चर के विकास के लिए है। तो यहाँ पर जितने भी देश इसके मेंबर हैं उसमें ये लोग इकोनॉमिक रूप से, पॉलिटिकल रूप से, सिक्योरिटी के तौर पर इसका विकास हो, इसी कारण से यह संघ बनाया गया है। दोस्तों इसका जो full form है, और full form से क्वेश्चन बनता ही है, तो full form है association of south east asian nations. तो यह इसका full form है, ये आपको जानना बहुत ही आवश्यक है, association of south east asian nations. इसकी स्थापना एस्टेब्लिश की बात करते हैं तो यह 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ यानी कि 8 अगस्त 1967 को इसका स्थापना किया गया था। और इसका मोटो क्या है, तो इसका मोटो है one vision one identity one community. तो यह इसका मोटो है one vision one identity one community. दोस्तों इसके मुख्यालय हेडक्वार्टर की बात करते हैं या केंद्रीय सचिवालय की बात करते हैं तो इसका हेडक्वार्टर है जकार्ता इंडोनेशिया में, और जकार्ता इंडोनेशिया की राजधानी भी है। तो एशियन का मुख्यालय इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में है। अब बात करते हैं कि एशियन जो है इसका सबसे बड़ा शहर कौन सा है, तो आसियान का सबसे बड़ा शहर है जकार्ता, और यहीं पर मुख्यालय भी है, साथ साथ यह इंडोनेशिया की राजधानी भी है। तो सबसे बड़ा शहर है जकार्ता। दोस्तों अभी वर्तमान में आसियान का जो सेक्रेटरी जनरल के बारे में देखते हैं तो सेक्रेटरी जनरल हैं लिम जोक होई। तो लिम जोक होई हैं अभी सेक्रेटरी जनरल, जो कि ब्रुनेई के हैं। तो ब्रुनेई के लिम जोक होई हैं। अब बात कर लेते हैं सदस्य देशों की आसियान में। तो आसियान में वर्तमान में सदस्य देशों की संख्या है 10 यानी कि 10। और स्थापना के समय यानी कि पहले स्थापना के समय में इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड थे, यानी कि कुल 5 देश मिलकर के इसका स्थापना किए थे। यानी कि स्थापना के समय में 5 देश थे जिनका नाम है इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड।
बाद में ब्रुनेई, वियतनाम, म्यांमार, लाओस और कंबोडिया को जोड़ा गया, ये भी बाद में मेंबर बन गए। तो ब्रुनेई, वियतनाम, म्यांमार, लाओस और कंबोडिया बाद में बने। तो इस प्रकार से पहले के पाँच और बाद के पाँच मिला करके टोटल दस मेंबर हैं आसियान में। दोस्तों अब बात करते हैं कि भारत के साथ में इसका क्या रिलेशन है या तो फिर यहाँ पे भारत का क्या रोल है। तो 1992 में भारत आसियान का पूर्व संवाद सहयोगी सहभागी बना, यानी कि भारत जो है आसियान का पूर्ण संवाद सहयोगी सहभागी बना। मतलब वहाँ पे जितने भी बातचीत होती हैं वहाँ पे संवाद करना होता है तो उसमें भारत को भी सहभागी बनाया गया है, भारत भी उसमें मेंबर है। और यह कब बना है? तो यह 1992 में बना है। भारत के बाद में चीन, जापान और दक्षिण कोरिया भी संवाद सहभागी बने हैं। तो भारत के जैसे ही बाद में चीन, जापान और दक्षिण कोरिया को भी यहाँ पर संवाद सहभागी बनाया गया है आसियान में। और भारत जो बना है वह 1992 में बना है। तो ये आपको याद रखना है, भारत भी यहाँ पर संवाद सहभागी बना हुआ है। अब बात करते हैं आसियान समिट यानी कि आसियान का जो बैठक होता है उसी के बारे में। तो वर्ष में दो बार होता है इसका समिट, आसियान समिट वर्ष में दो बार होता है। और जो पहला समिट हुआ था वह हुआ था 23 से 24 फरवरी 1976 को, यानी कि उन्नीस सौ छिहत्तर के 23 से 24 फरवरी को इसका पहला समिट हुआ था। और यह इंडोनेशिया के बाली शहर में हुआ था। तो इंडोनेशिया के बाली में पहला समिट हुआ था। उसके बाद से हम लोग देखते हैं एक ही बार में छत्तीसवां से सैंतीसवां यानी कि थर्टी सिक्स और थर्टी सेवेंथ का जो समिट हुआ वह 11 से 15 नवंबर के बीच में 2020 में हुआ वियतनाम में। तो वियतनाम में 11 से 15 नवंबर 2020 को हुआ इसका छत्तीसवां और सैंतीसवां समिट। और अभी जो अड़तीसवां और उनचालीसवां समिट होना है वो 26 से लेकर के 28 अक्टूबर के बीच 2021 में होना है, और यह भी ब्रुनेई में। तो ब्रुनेई में 26 से 28 अक्टूबर 2021 को इसका अड़तालीस सॉरी अड़तीसवीं और उनचालीसवीं बैठक यानी कि समिट होना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगों ने एशियन के बारे में पूरी अच्छी तरीके से जाना। तो आसियान क्या है, इसका full form क्या है, इसका मुख्यालय, सबसे बड़ा शहर और इसका जो समिट है वह किस प्रकार से होता है और कहाँ पर होता है, इस सारी चीज़ों को भी देख लिया। तो यहाँ से जितने भी क्वेश्चंस बनने की संभावना है वो सब सारी जानकारी मैंने आप लोगों को दे दी है।